मैं कौशल Kaushal Gondvi साहब से गुजारिश करता हूं। अरे आप ही हैं जी। अरे तो
सर्वप्रथम मंच को प्रणाम करता हूं और इस मंच का सबसे छोटा कवि हूं, तो मैं आप लोगों से गुजारिश करता हूं कि सबसे ज़्यादा दाद और तालियां मिलनी चाहिए। बस मैं छोटे छोटे दो कविता पढ़कर मैं अपना स्थान लेना चाहूँगा कि ना रीत को प्रीत से जोड़ने आया हूं, ना कुमकुम बिंदिया और महावर की सौगात लाया हूं।
सही। हम्म हम्म
ना रीत को प्रीत से जोड़ने आया हूं, ना कुमकुम बिंदिया और महावर की सौगात लाया हूं, ना किसी के हवेली के गुणगान गाऊंगा, ना ही जात धर्म के लिए किसी को लड़ाऊंगा। तुम हो सच्चे हिंदुस्तानी ये एहसास दिलाने आया हूं, जो शहीद हुए हैं उनके गुणगान सुनाने आया हूं। हम दिनकर शेखर और भगत के वंशज हैं, हमारे रक्त में है जो आज सुनाने आया हूं। कैसे कटेगा क्लेश इस भारत देश का, मैं उस जो या इस समय मैं इशारे में कहता हूं, समझिएगा कि कैसे कटेगा क्लेश इस भारत देश का, कैसे मिटेगा द्वेष जात धर्म और भेद का, कैसे दिलाओगे हक इस युवा शेष का। यही प्रश्न पूछने आया है हर सिपाही इस देश का, यही प्रश्न पूछने आया है हर सिपाही इस देश का। और मैं एक छोटी कविता भाई के ऊपर सुनाना चाहूंगा कि एक भाई अपने जिंदगी में एक भाई के लिए क्या होता है। वैसे एक भाई एक दोस्त भी होता है और एक दुश्मन भी होता है, लेकिन एक इंसान की जिंदगी में अगर वो देवता बनकर के आता है तो क्या होता है, सुनिएगा कि जब माथ मुसीबत चढ़ जाए, जब अरि छाती पर चढ़ाए, जब माथ मुसीबत चढ़ जाए, जब अरि छाती पर चढ़ाए, जब तूफानों में अटके हों, जब राह गलत हम भटके हों, जब तूफानों में अटके हों, जब राह गलत हम भटके हों, जब तन पर कोई दोष रहे, जब मन पर कोई बोझ रहे, जब बुद्धि मलिन हो जाता हो, जब काज कठिन हो जाता हो, तब साथ खड़ा एक परछाई है, सौ गज के सम एक भाई है, सौ गज के सम एक भाई है। बहुत बहुत धन्यवाद आप सबका।
अभी Kaushal Gondvi से हमने भाई।